So hello everyone, welcome to our YouTube channel Mystical Techs. तो जैसा कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा कि और आप में से काफ़ी सारे लोग यूज़ भी करते होंगे jio की सिम। तो अभी तक आप सिर्फ jio की सिम यूज़ करते थे, उसके बाद jio अपना फ़ोन लेकर आया। उस टाइम पे उन्होंने ऑफ़र दिया था कि आप पाँच सौ रुपये दीजिए, अपना पुराना फ़ोन हमें दीजिए और आपको jio का फीचर फ़ोन देखने के लिए मिल जाएगा। सो अब बारी jio के लैपटॉप्स की है जो कि JioBook होने वाले हैं। तो शायद ऐसा हो सकता है कि आप पाँच सौ रुपये दीजिए, अपना पुराना लैपटॉप दीजिए और नया JioBook ले जाइए। तो सारी ही बातों के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर बात की जाए jio के लैपटॉप के बारे में या JioBook के बारे में, तो इसमें आपको इंटेल या AMD के प्रोसेसर्स नहीं देखने के लिए मिलेंगे। इसमें आपको स्नैपड्रैगन का 665 प्रोसेसर देखने के लिए मिलने वाला है। आपने सही सुना, इसमें आपको स्नैपड्रैगन के चिपसेट देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि हाल ही में थोड़े टाइम पहले एप्पल ने अपना जो मैकबुक निकाला था, उसमें हमें एप्पल की ही एम वन चिपसेट देखने के लिए मिली थी, जो कि ए फोर्टीन की तरह ही थी, जो कि पूरी सिमिलर थी, बस उसे लैपटॉप्स के लिए बनाया गया था। तो वैसे ही कुछ यहाँ पे भी होने वाला है। इसमें हमें विंडोज़ देखने के लिए नहीं मिलने वाला है, ना लिनक्स देखने के लिए मिलेगा। इसमें हमें jio का खुद का बनाया jio OS देखने के लिए मिलने वाला है। जैसे कि आपने मोबाइल यूज़ किया था jio का, तो उसमें आपको जो OS देखने के लिए मिलता था वो jio का खुद का OS ही था। तो वही सेम चीज़ हमें यहाँ पे भी देखने के लिए मिलेगी। हमें सारे ही jio के ऐप्स देखने के लिए मिलेंगे, गूगल का हमें कोई भी ऐप देखने के लिए नहीं मिलेगा, जैसे कि jio मीट और jio का खुद का जो प्ले स्टोर है, jio का ऐप स्टोर आप कह सकते हैं, और फिर jio का जो गाने वाला है, मूवीज़ का है, जितने भी हैं वो सारे ही ऐप्स हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे इस लैपटॉप में। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये कंप्लीट लैपटॉप नहीं होने वाला है, ये कुछ कुछ सिमिलर हो सकता है क्रोमबुक से। आप इसे एक टैबलेट भी बोल सकते हैं, एक लैपटॉप टैबलेट। तो इसमें आपको jio का OS देखने के लिए मिलेगा, आपको स्नैपड्रैगन की चिपसेट देखने के लिए मिल जाएगी, और यहाँ पे जहाँ तक है आपको एक टच स्क्रीन का फीचर भी देखने के लिए मिलेगा और एक कीबोर्ड भी अटैच देखने के लिए मिलेगा। सो I think आप उस स्क्रीन को जब चाहे तब निकाल भी सकते हैं। ये लैपटॉप बेसिकली सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन्हें ई लर्निंग करनी है या फिर जिन्हें एक लैपटॉप परचेस करना है, बट वो एक लैपटॉप परचेस नहीं कर सकते हैं। और टैबलेट का भी काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ आ चुका है आजकल मार्केट में, तो ये एक टैबलेट की तरह पे भी आप इसे ले सकते हैं, एक टैबलेट का रिप्लेसमेंट आप इसे कह सकते हैं। तो अगर अब बात की जाए इस लैपटॉप के लुक के बारे में, इसकी डिज़ाइन के बारे में, तो फ़िलहाल तक ऐसी कुछ खास लीक्स आई नहीं हैं, लेकिन एक काफ़ी पॉपुलर डेवलपर है XDA, तो उन्होंने अपने एक आर्टिकल में इसका प्रोटोटाइप शेयर किया है हमारे साथ। तो वो जो लैपटॉप होने वाला है वो कुछ इस तरीके से होने वाला है। ये फाइनल प्रोडक्ट नहीं है, ये बस उसका एक प्रोटोटाइप है।
तो अगर देखा जाए तो ये एक लैपटॉप का रिप्लेसमेंट नहीं होने वाला है, ये एक टैबलेट की तरह ही होने वाला है विद एन अटैच कीबोर्ड, और जिसे आप कभी भी निकाल भी सकते हैं और इसमें आपको टच स्क्रीन भी देखने के लिए मिलने वाला है। तो ये कुछ इस तरीके से होने वाला है JioBook, या आप इसे Jio Laptop कह सकते हैं। और अगर बात की जाए इसकी प्राइसिंग के बारे में तो ये लैपटॉप जितना कॉस्टली नहीं होने वाला है। इसकी जो प्राइसिंग होगी वो समवेयर अराउंड 18,000 टू 25,000 के बीच में होने वाली है। और अगर बात की जाए इसकी लॉन्च डेट के बारे में तो फिलहाल सिर्फ प्रोटोटाइप ही आया है। जो लैपटॉप होगा वो इस साल के एंड तक या फिर हम कह सकते हैं क्वार्टर थ्री तक हमें देखने के लिए मिल सकता है। और jio ने हाल ही में इंटेल के साथ, क्वालकॉम के साथ और फेसबुक के साथ और शायद गूगल के साथ भी पार्टनरशिप की थी। आई डोंट थिंक सो कि ये कुछ उसी का ही एक प्रोडक्ट है, या आप कह सकते हैं कि ये एक उसी का ही प्रोडक्ट है, क्योंकि jio ने काफ़ी सारी चीज़ों के साथ पार्टनरशिप की थी, फेसबुक, क्वालकॉम, इंटेल, गूगल सबके साथ पार्टनरशिप की थी। तो इसीलिए jio अपना खुद का लैपटॉप लेकर आने वाला है और इन फ्यूचर हमें और भी jio के काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स देखने के लिए मिल सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप दैट आप सभी को वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अगर यहाँ तक आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।